दोस्तों भगवान हनवान जी को सिंदूरी रूप में देखना कैसा सपना माना जाता है। सौपन सास्तर में इसकी क्या व्यक्या की गई हैं आईए जानती हैं। दोस्तों हनवान जी को सक्ति सर्वोच भगवान राम की सेवा ग्यान और अन्याय के खिलाब लड़ाई का प्रतीक मना जाता है। क्योंकि यह एक सक्ति सानी उड़जा है जो मनोविक्यानिक और साररिक दौनों तरह से बदलाव ला सकती है। भगवान हनुमान का सपना देखने के बाद मड़पुर चक्र या सोड चक्र सक्रिय हो जाता है। व्यक्ति इस नई उड़जा के साथ उत्साहित होना सुरू कर सकता है। जिस व्यक्ति को सपने में हनुमान जी दिखाई देते हैं। उसे जल्द ही ये सभी गुण पावरफुल होना सेवा भाव ग्यान सत्त की और खोज एके करके अपने अंदर प्रकट होने लगेंगे। यदि हनुमान जी आसिवा देने की मुद्रा में आ जाएं तो सपन देखने वाले को स्वास्त और आर्थिक परिसानिये जल्द ही दूर हो जाएंगी। यदि भगवान हनुमान गहरे लाल लंग में आती हैं और अपनी गदा के साथ प्रहार करने के लिए तियार होती हैं तो वे इस बात की और संकेत करता है कि उसे अपनी व्यक्ति को नेतिकता तथा मूले पर विसे त्यान देने की जरूत है। यदि हनुमान जी सपनी में देव ये उरजा हलकी हरे रंग के साथ दिखाए देते हैं या थाली में फल खाते हुए दिखाए देते हैं तो इसका मतलब है कि वे सपनी देखने वाले को अपने आसिवात के योगे मानते हैं। इसका मतलब यह भी है कि भगवान हनुमान जी व्यक्ति के सामने प्रकट हो सकते हैं और उसकी सारी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं। यदि हनुमान जी सपने में भगवान काले रंग में दिखाई देते हैं तो याद रखें यह सपने देखने वाले की ओर सरवर्च संक्ति का संके देता है। लेकिन यह एक ऐसी उर्जा है जो बहुत सकतिसाली होगी। यह सला दी जाती है कि यदि सपने देखने वाले को भगवान काले रंग में दिखाई देते हैं तो ऐसे व्यक्ति को योग मार्सल आर्ट भारी बैयाम कुस्ति और ध्यान के माद्दम से अपनी उर्जा को रियस्टोर करने की जरूरत है। यह सहासी इमानदा और भगवान राम और भगवान शिर्फ के परती समर्पित होना चाहिए। भगवान अनुमान का सपना आपके जीवन में आने वाली सारी बादाओं को भी नस्ट कर देता है। कुल मिलाकर यह एक अच्छा सपना है ऐसा सपना देखने पर आपको स्री भगवान हनुमान के दर्शन अवस्य करनी चाहिए